सो, इससे पहले वाले वीडियो के अंदर बच्चों अपन ने समझा था कि किस तरीके से इंडिपेंडेंस से पहले ब्रिटिशर्स ने हमारी इकोनॉमी को एक्सप्लॉइट किया था, किस तरीके से शोषण किया था। और आज की इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं कि इंडिपेंडेंस से पहले हमारी जो indian economy थी उसके फीचर्स क्या क्या थे, करेक्ट। सो हमारा आज का टॉपिक यही है बच्चों, जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले hello everyone, this is me Ayushi and I welcome you to Scoreshala. बच्चों देखो, यहाँ पे आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स समझने को मिलेंगे और मैं यहाँ पे सिर्फ आप लोगों के लिए पॉइंट्स लेके आई हूँ, ठीक है। इन पॉइंट्स को आपको नोट डाउन करना है, मैं आपको इनको एक एक करके सभी पॉइंट्स को अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है। आपको गौर से सभी पॉइंट्स को सुनना है। तो हमारी जो इकोनॉमी थी उस टाइम पे इंडिपेंडेंस से पहले बच्चों, हमारी जो इकोनॉमी थी वो बिल्कुल स्टेगनेंट थी। पहला पॉइंट आपका क्या है? स्टेगनेंट। अब स्टेगनेंट का मतलब क्या होता है? नो ग्रोथ और little growth in income. Okay, so stagnant का मतलब क्या होता है बच्चों? नो ग्रोथ और लिटिल ग्रोथ, लिटिल ग्रोथ। तो यहाँ पे हमारी इकोनॉमी की जो इनकम थी वो बिल्कुल भी नहीं बढ़ रही थी, मतलब या तो बिल्कुल नहीं बढ़ रही थी या फिर बढ़ भी रही थी तो बहुत ही कम परसेंटेज से बढ़ रही थी। अब आप खुद ये चीज सोचो कि जब पर कैपिटा इनकम, जब लोगों की इनकम ही नहीं बढ़ेगी तो उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो किस तरीके का होगा। तो लोगों का जो लिविंग स्टैंडर्ड था ना उस टाइम पे वो बहुत ही पुअर था। उनके पास में दो वक्त की रोटी भी नहीं थी अच्छे से खाने के लिए, बीमार हो जाएं तो इलाज करवाने के लिए पैसे नहीं थे, डेथ रेट जो थी वो बहुत ज्यादा थी, ठीक है। लोग लोगों के अंदर अवेयरनेस नहीं थी, बर्थ रेट बहुत ज्यादा थी, लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत ज्यादा कम थी, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। और आपको मैं एक चीज और बता दूं कि आधी से ज्यादा जो पॉपुलेशन थी वो हमारी थी बिलो पॉवर्टी लाइन, ठीक है। मतलब जो हमारी गरीबी थी वो उस टाइम पे बहुत ज्यादा थी, है ना। तो दो तीन चीजें तो ये मैंने आपको बता दी, ठीक है। अब जब पर कैपिटा इनकम कम होगी तो इसका एडवर्स इफेक्ट और क्या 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 पड़ सकता है ये आपको पता है। उस टाइम पे महामारी बहुत ज्यादा फैलती थी, भूखमरी बहुत ज्यादा फैलती थी, क्योंकि लोगों के पास में पैसा नहीं है खाने के लिए, तो भूखमरी से बेचारे लोग खत्म हो जाते थे, मर जाते थे। तो स्टेगनेंट इकोनॉमी यानी कि उस टाइम का जो पहला फीचर है हमारी इकोनॉमी का वो ये है कि किसी भी तरीके की ग्रोथ नहीं थी, या फिर अगर थी भी तो बहुत ही लेस ग्रोथ थी इन पर कैपिटा इनकम। उस टाइम के लोगों की जो इनकम थी उसके अंदर किसी भी तरीके की ग्रोथ नहीं थी। तो पहला पॉइंट आपका यही हो जाता है, which is stagnant economy. अब आते हैं अपन दूसरे पॉइंट पे, which is backward economy. अब इसके अंदर क्या है? सो बैकवर्ड इकोनॉमी वो इकोनॉमी होती है बच्चों जहां पे लोगों की इनकम, वापस वही चीज होती है, हालांकि स्टेगनेंट इकोनॉमी कह लो, बैकवर्ड इकोनॉमी कह लो, it's a kind of same thing, but stagnant economy के अंदर अपन जैसे जो ये होती है, माहवारी होती है, भुखमरी होती है, पॉवर्टी होती है, इसको भी अपन इंक्लूड कर देते हैं कि भाई जो हमारी इनकम होती है पर कैपिटा इनकम लो होने से जो इम्पैक्ट है वो ये सारे भी पड़ते हैं। अब बैकवर्ड इकोनॉमी इसी से ही कनेक्टेड है, आप लोग इसको देख मतलब समझ सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो कि अगर कोई इकोनॉमी ऐसी है जो कि स्टेगनेंट है, किसी भी तरीके की ग्रोथ नहीं है, स्टैटिक है, स्टैटिक यानी कि क्या होता है, नो ग्रोथ, ओके। तो अगर कोई इकोनॉमी ऐसी है तो दिखते सी बात वो बिल्कुल बैकवर्ड होगी। अब जब लोगों के पास में खाने के लिए पैसे नहीं है तो पढ़ने के लिए तो क्या ही पैसे होंगे, है ना। तो लिटरेसी रेट बिल्कुल जीरो थी। और मैंने जैसा भी आपको बताया कि अगर बीमार हो जाते थे तो हॉस्पिटल्स नहीं थे, फैसिलिटीज नहीं थे, और अगर थी भी तो पैसे नहीं थे, तो डेथ रेट्स भी यहाँ पे ज़्यादा थी। तो ये सभी चीज़ें देखने के बाद में हम यही बोल सकते हैं कि हमारी जो इकोनॉमी थी वो बहुत ही ज़्यादा पिछड़ी हुई थी। यहाँ पे लोग अपने अधिकारों के बारे में नहीं जानते थे, they were unaware of their own rights. उनको ये नहीं पता था कि अगर उनके साथ में इस तरीके का बर्ताव किया जा रहा है या उनके साथ में हो रहा है तो इसके पीछे का कारण क्या है और इसको किस तरीके से वो इससे बाहर निकल सकते हैं। उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था कि जो है अब यही है, अगर बच्चा बीमार है उनका तो वो रो धो के चलो ठीक है, अब इसको शायद इतना ही भगवान ने इसको इतना ही जीवन दिया है, ये बोल करके वो उस रियलिटी को एक्सेप्ट कर लेते थे, है ना, उस हार्श ट्रुथ को वो एक्सेप्ट कर लेते थे। आधी रोटी में से पूरा पूरा परिवार खाना खा लेता था। मतलब बहुत ही बहुत ही बकवास सिचुएशन थी, बहुत ही भयंकर सिचुएशन थी उस टाइम पे हमारी इकोनॉमी की, ठीक है। फिर नेक्स्ट के बारे में अपन बात करते हैं एग्रीकल्चरल बैकवर्डनेस। अब देखो उस टाइम पे क्या था कि हमारी टोटल पॉपुलेशन में से अराउंड 72% पॉपुलेशन किससे जुड़ी हुई थी, एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई थी। लेकिन जो जीडीपी के अंदर कंट्रीब्यूशन होता था ना एग्रीकल्चर का, वो सिर्फ कितना होता था, 50%। अब आप ये सोच सकते हो कि जब इतने ज्यादा लोग एग्रीकल्चर से जुड़े हुए हैं तो फिर जीडीपी का कंट्रीब्यूशन सिर्फ इतना सा क्यों है? प्रोडक्टिविटी बहुत ज्यादा लो थी, पर हेक्टर जो प्रोडक्शन होता था ना वो बहुत ज्यादा लो था, ठीक है। और साथ ही में जो हमारे फार्मर्स थे, जो टिलर्स ऑफ सॉइल थे, उनके साथ में बिल्कुल भी फेयर डिसीजन नहीं लिया जाता था, उनको वेजेस बिल्कुल मिनिमम दिए जाते थे, ओके। तो ये सारी चीजें हैं जो कि आपको ध्यान रखनी है। मतलब उस टाइम पे लोगों के सबसिस्टेंस के लिए भी, मतलब उनके सर्वाइवल तक के लिए भी फूड ग्रेन्स नहीं हो पाते थे, क्योंकि इतनी ज्यादा पॉपुलेशन, उस पॉपुलेशन में इतने, इससे इतने ज्यादा लोग जो कि एग्रीकल्चर के अंदर इन्वॉल्व हैं, और लेकिन फिर भी उसके बावजूद जो जीडीपी का कंट्रीब्यूशन होता था एग्रीकल्चर से, वो सिर्फ 50% होता था, ठीक है। तो जो सिचुएशन थी वो बहुत ही पथेटिक थी उस टाइम पे। तो यहाँ पे इस स्लाइड के अंदर अपन तीन चीजों के बारे में बात करिए। एक अपन ने बात करी स्टेगनेंट इकोनॉमी की, फिर अपन ने बात करी बैकवर्ड इकोनॉमी की। ये दोनों जो हैं ऊपर वाले, इनका रिलेशन किससे है, लो पर कैपिटा इनकम से। पर कैपिटा इनकम क्या होती है बच्चों, per person income. So low per capita income से इन दोनों का रिलेशन है। फिर अपन ने बात करी एग्रीकल्चरल बैकवर्डनेस, तो इसके थ्रू आप क्या पता लगा सकते हो कि ज्यादा से ज्यादा पॉपुलेशन एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व थी, लेकिन फिर भी प्रोडक्शन जो होता था, प्रोडक्टिविटी जो होती थी वो बहुत ही कम थी। इतनी कम थी कि लोगों के सर्वाइवल जितना भी फूड ग्रेन्स ये लोग नहीं कल्टिवेट कर पाते थे, मतलब जितने लोग हैं उत-, उतने लोगों के सर्वाइवल के लिए भी कल्टिवेशन नहीं हो पाता था। So it was a very miserable situation at that point of time.
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब अपन बात करते हैं इंडस्ट्रियल बैकवर्डनेस की। सो, ये तो अपन ठीक है थोड़ा सा इकोनॉमी के बारे में बात कर ली, एग्रीकल्चर के बारे में बात कर ली, थोड़ा सा इंडस्ट्रीज के बारे में भी बात करते हैं। So there was a virtual lack of basic and heavy industries in the country. हमारे देश के अंदर, हमारी कंट्री के अंदर बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज नहीं थी, ठीक है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज थी, लेकिन फिर भी मतलब वो भी इतनी स्मॉल हुआ करती थी कि किसी भी तरीके का जो एंटरप्रेन्योर्स होते थे या फिर जो भी उनके ओनर्स होते थे उनको प्रॉफिट नहीं होता था, क्योंकि बड़ी इंडस्ट्रीज जो होती थी यानी कि बड़े प्रोडक्ट्स जो दूसरे देशों से आते थे वो उन इंडस्ट्रीज को खा जाते थे। तो हमारे देश की खुद की बड़ी इंडस्ट्रीज नहीं थी, सबसे पहला ड्रॉबैक ये। Production of machines was almost negligible, हमारे पास में मशीनें नहीं थी, तो हम क्या करते थे, हम दूसरे कंट्रीज के मशीन मेड गुड्स हम इंपोर्ट करते थे और वो हमारी इकोनॉमी में सर्कुलेट होते थे, तो हमारे पास में मशीन्स की कमी थी। Okay, production of machines was almost negligible. Small scale and cottage industries were almost ruined. फिर धीरे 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 जैसे ये मशीन प्रोडक्ट्स आने लगे, मशीन मेड गुड्स आने लगे दूसरे कंट्रीज के, तो हमारे जो छोटे मोटे जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज थी, जो कॉटेज इंडस्ट्रीज थी, वो पूरी तरीके से तबाह हो गई, बिल्कुल खत्म हो गई, ठीक है, क्योंकि फिर अब उनके प्रोडक्ट्स को कौन खरीदेगा, है ना। For the bulk of its capital goods requirement, the Indian industry was dependent upon the imports from Britain. अब किसी भी तरीके की कैपिटल की जब इनको जरूरत पड़ती थी, हमारे देश को किसी भी तरीके की कैपिटल गुड की जब जरूरत पड़ती थी, तो हम पूरी तरीके से किस पर डिपेंडेंट थे? हम खुद तो कुछ प्रोड्यूस कर नहीं रहे थे, क्योंकि हमारे सारा रॉ मटेरियल तो ब्रिटेन में जा रहा था। तो अगर हमें किसी तरीके के कैपिटल गुड्स की जरूरत पड़ती तो हमें वो इम्पोर्ट करना पड़ता था ब्रिटेन से। तो हम पूरी तरीके से किस पे डिपेंडेंट थे? ब्रिटेन पे डिपेंडेंट थे फॉर कैपिटल गुड्स। अब कैपिटल गुड्स कौन से गुड्स होते हैं? ये वो गुड्स होते हैं जो कि प्रोडक्शन प्रोसेस में आपको हेल्प आउट करते हैं, जैसे मशीन्स वगैरह आ जाती हैं, ठीक है। तो वैसे तो मशीन्स ना के बराबर थी, और जिन जिन के पास में भी थी वो भी खुद तो प्रोड्यूस कर नहीं रहे थे, खुद तो वो मशीन्स बनाते नहीं थे, वो कहाँ से मंगवाते थे? ब्रिटेन से मंगवाते थे। तो ये सारी चीजें जब आप इनको गौर से इन सभी पॉइंट्स को देखोगे तो आपको ये चीज रियलाइज होगा कि हम इंडस्ट्रियल सेक्टर में भी काफी ज्यादा बैकवर्ड थे, इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर भी हम काफी ज्यादा पिछड़े हुए थे, है ना। तो आई होप ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, आगे कुछ और यहाँ पे पॉइंट्स हैं, इसके बारे में अपन यहाँ पे बात करते हैं। सो, यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट है बच्चों आपका रैम्पेंट पॉवर्टी। सो रैम्पेंट का मतलब क्या होता है? देखो अनियंत्रित, ठीक है, डिसबैलेंस्ड, पूरी तरीके से जो कि बैलेंस नहीं है। तो जो पॉवर्टी थी उस टाइम पे वो इतनी ज्यादा थी कि लोग जो थे ना उस टाइम पे जो पॉपुलेशन थी उन कितने ऐसे लोग थे जिनके पास में दो वक्त की, की रोटी खाने के लिए भी पैसे नहीं हुआ करते थे, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपको ये भी बताया था कि महामारी और भूखमरी जो थी वो मतलब आता रहता था। ये ऐसी दो चीजें थी जो कि जिसको लोग फेस करते रहते थे हर थोड़े टाइम में, it was a regular phenomenon, ठीक है। सो रैम्पेंट पॉवर्टी यानी कि जो गरीबी थी उस टाइम पे वो बहुत ज्यादा थी, और हमारे टोटल पॉपुलेशन में से न जाने कितने ऐसे लोग थे जो कि इस गरीबी के शिकार थे।
फिर आप बात करते हैं अपन पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर। तो देखो अब अगर अपन बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर की तो इसके अंदर सारी चीजें आ जाती हैं, ट्रांसपोर्टेशन आ जाता है, कम्युनिकेशन आ जाता है, रोड्स आ जाती हैं, रेलवेज आ जाते हैं, सब सभी तरीके की चीजें आ जाती हैं। तो हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर था वो बहुत ही ज्यादा लो था, ठीक है, बहुत ही ज्यादा पुअर था। हम इस इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में बिल्कुल जीरो थे, क्योंकि ब्रिटिशर्स तो सिर्फ अपने झोलियां भर रहे थे ना, वो हमारे देश की चीजों पे थोड़ी ना ध्यान दे रहे थे। उन्होंने तो अपने फायदे के लिए जब उनको लगने लगा कि यार यहाँ से हम किस तरीके से जो रॉ मटेरियल है वो हमारे देश में लेके जाएं, बस इस मोटिव से तो उन्होंने यहाँ पे रेलवेज इंट्रोड्यूस किया, वरना तो आज हमारे पास में रेलवे भी नहीं होता, ठीक है। तो उन्होंने खुद के मोटिव के लिए तो यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर जो भी आ, आप यहाँ पे देखते हो, है ना, कम्युनिकेशन और ये सारी चीजें, तो ट्रांसपोर्ट वगैरह, तो ये सारी चीजें तो उन्होंने अपने खुद के फायदे के लिए की थी, जो कि अब अपन को कहते हैं ना कि ये दे के चले गए, अपन को इन्हीं की देन थी, तो वो अब अपन के अपने काम आ रही है। अगर ये चीजें भी ये ना करते ना तो शायद अपने पास में ये भी तो होता, लेकिन उस टाइम पे नहीं होता, ठीक है। फिर अपन बात करते हैं हैवी डिपेंडेंस ऑन इंपोर्ट्स। तो देखो अब अपन इतने तो आ, काबिल थे नहीं, क्योंकि हमारा सारा रॉ मटेरियल तो वो अपने देश में ले जा रहे थे, ब्रिटेन लेके जा रहे थे, तो हम इतने काबिल थे नहीं कि हम जो गुड्स हैं वो खुद हमारी इकोनॉमी के अंदर हम प्रोड्यूस कर लें, बिल्कुल भी नहीं। तो फिनिश गुड्स के लिए मोस्टली हम किस पे डिपेंडेंट थे, हम दूसरे कंट्रीज पे डिपेंडेंट थे, मोस्टली हम ब्रिटेन पे डिपेंडेंट थे। तो हम क्या करते थे, हम इम्पोर्ट ज्यादा करते थे। अगर हमें छोटी से छोटी चीज भी चाहिए होती थी ना, तो हम ऐसी कंडीशन में आ गए थे कि हमें उसको इम्पोर्ट ही करना पड़ता। इससे हुआ क्या कि हमारे जितना भी डोमेस्टिक हमारे प्रोड्यूसर्स थे ना, वो बिल्कुल खत्म हो चुके थे। डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स हमारे बिल्कुल भी खड़े ही नहीं हो पा रहे थे, उनका बिजनेस बिल्कुल ही चल ही नहीं पा रहा था। क्यों? क्योंकि मार्केट के अंदर सारे जितने भी प्रोडक्ट्स थे वो सारे के सारे ब्रिटेन के सर्कुलेट हो रहे थे। तो हमारे देश के जो प्रोडक्ट्स थे वो बिल्कुल ही जीरो थे मार्केट्स के अंदर। तो हम मोस्टली किस पे डिपेंडेंट थे, हम हम डिपेंडेंट थे मोस्टली इम्पोर्ट्स पे, है ना, ब्रिटेन पे हम डिपेंडेंट थे। फिर है लिमिटेड अर्बनाइजेशन। अब देखो अर्बनाइजेशन की बहुत ज्यादा कमी थी, ओनली 14% ऑफ पॉपुलेशन जो कि अर्बन एरियाज में रहती थी, और 86% जो टोटल पॉपुलेशन का पार्ट था वो कहाँ रहता था, वो गांव में रहता था, ठीक है, रूरल एरियाज में रहता था। तो ये, और रूरल एरियाज में आप लोगों को पता है कि उस टाइम पे तो बिल्कुल सुख सुविधाएं नहीं थी, वहां के लोगों को अवेयरनेस नहीं थी किसी भी चीज की, है ना, उनके साथ में तो जो जैसा किया जा रहा था उस चीज को उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था। वो बिल्कुल भी अपने राइट्स के लिए दे वर not aware कि भाई हमारे अधिकार क्या हैं। तो आप ये सोच लो कि टोटल पॉपुलेशन में से अगर एक जगह पे, मतलब इन गांव के एरियाज में अगर 86% पॉपुलेशन रह रही है तो हमारी इकोनॉमी कितनी बैकवर्ड हो सकती है उस टाइम पे, करेक्ट। चलो फिर अपन बात करते हैं सेमी फीडल इकोनॉमी। सो उस उस टाइम पे ना बच्चों, ना ही हम पूरी तरीके से कैपिटलिस्ट थे और ना ही पूरी तरीके से हम सोशलिस्ट थे, मतलब ये दोनों का मिक्सचर चल रहा था, है ना। अब दोनों का मिक्सचर जब चलेगा, जब आप दो नावों पे पैर रख के सवार होगे तो कहीं पे आपका क्या उत्थान हो पाएगा, कहीं पे आपकी प्रोग्रेस हो पाएगी, ग्रोथ हो पाएगी? बिल्कुल नहीं हो पाएगी, है ना। तो सेम वही चीज हो रही थी। अब जब दोनों ही चीजें सेमी फिडल इकोनॉमी थी उस टाइम पे, तो था क्या कि ना ही किसी तरीके की ग्रोथ हो रही थी, प्रोडक्टिविटी भी बहुत लो थी, प्रोडक्शन भी बहुत ज्यादा लो था, सारी चीजें बहुत ज्यादा लो थी, लोगों के पास में खाने के लिए नहीं था, इनकम जो लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड था वो बिल्कुल जीरो था। तो ये सारे कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि हम फीचर्स के अंदर काउंट करते हैं। फिर अपन बात करते हैं कॉलोनियल इकोनॉमी की। तो हम पूरी तरीके से किसके दबाव में थे? ब्रिटिशर्स के दबाव में थे, है ना। जो हमारे गुड्स थे वो हमारे थे ही नहीं, जो जिन गुड्स को हम यूज कर रहे थे वो तो दूसरे कंट्रीज के गुड्स थे। हमारे यहाँ का जो रॉ मटेरियल था वो दूसरे देशों में भेजा जाता था। मतलब पूरी तरीके से हम हर एक छोटी सी छोटी जो पिन होती है ना उससे लेकर के बड़े से बड़ी चीजों पे हम सारी की सारी चीजों के लिए हम दूसरों पे डिपेंडेंट थे। इस तरीके से आप चाहे कान ऐसे पकड़ो चाहे घुमा के पकड़ो, बात तो एक ही है ना। तो यहाँ पे आप चाहे ऐसे बोल दो कि हाँ ठीक है उन्होंने हमको एक्सप्लॉइट किया, हमारे साथ में आ, मतलब बहुत ही गंदा बर्ताव करते थे, ये सारी चीजें कह लो, या फिर आप इसको थोड़ा सा इकोनॉमिक वे में आके पढ़ लो कि आ, जो ये मार्केट वार्केट के तरीके से आप समझ लो, तो इसमें भी तो हमारा ही नुकसान है ना। हमारे देश में हमारे प्रोडक्ट्स होने चाहिए, हमारे देश में हमारे मार्केट्स में हमारे प्रोडक्ट सर्कुलेट होने चाहिए थे, लेकिन उस टाइम पे ऐसा नहीं हुआ था। तो हमारे यहाँ के जो रॉ मटेरियल्स हैं वो तो ये लेके जाए जा रहे थे, है ना, प्रोडक्शन करने के लिए, और अपने फिनिश गुड्स यहाँ पे सर्कुलेट किए जा रहे थे। तो it is also a kind of colonial exploitation, ये भी एक तरीके का एक्सप्लॉयटेशन ही है, ठीक है। आप आ, सामने से ना करके आप एक्सप्लॉइट ही कर रहे हो दूसरे तरीके से। तो हमारी जो इकोनॉमी थी वो किस तरीके की थी? कॉलोनियल इकोनॉमी थी, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं बच्चों जो कि आपको हमेशा ध्यान रखने हैं इस टॉपिक के अंदर। जब भी आपके सामने बात आती है कि what are the features of Indian economy on the eve of independence, तो ये सारे के सारे फीचर्स आपको ध्यान रखने हैं। कौन कौन से हैं? तीन ये फीचर्स हैं जिसमें stagnant economy, backward economy, agricultural backwardness, फिर इंडस्ट्रियल बैकवर्डनेस, उसको मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। फिर उसके बाद में rampant poverty, poor infrastructure, heavy dependence on imports, limited urbanisation, semi feudal economy and colonial economy. तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको मैंने आपको एलेबोरेट करके भी समझा दिया है, है ना। आपको बस इन पॉइंट्स को अच्छे से ध्यान रखना है। यही कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो कि हमारे indian economy के थे इंडिपेंडेंस से पहले। तो इन सभी फीचर्स को देखने के बाद में आई होप आपको पता लग गया होगा कि हमारी इकोनॉमी के क्या हालात थे उस टाइम पे, ठीक है। अब इसके बाद में बच्चों नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन एग्रीकल्चर, फिर इंडस्ट्री, फिर ट्रेड, ऐसे सिंगल सिंगल टॉपिक उठाएंगे और फिर समझेंगे कि हमारी इकोनॉमी किस तरीके से वर्क करती थी। ऑलराइट, सो बच्चों अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा है, समझ में आया है, तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, और कहीं पे कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मुझसे जरूर पूछिएगा। Thank you so much.